Hello everyone, welcome to you English with Pramod Kumar. My dear friends, आज की क्लास में हम लोग यूपी टीजीटी से संबंधित modelpaper-16 का सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे। यदि आप लोगों ने पार्ट फर्स्ट वॉच नहीं किया है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के वॉच कर सकते हैं। My dear friends, ये फुल मॉक टेस्ट है। 125 एमसीक्यूज इंक्लूड किए गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, यदि आप लोग चैनल पर न्यू हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। यदि सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सपोर्ट करें। पार्ट वन में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के सिक्सटी तक सॉल्व कर लिया था। आज की क्लास में हम लोग सिक्सटी वन से लेकर के वन ट्वेंटी फाइव तक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आप लोग इस क्लास को अटेंड करें, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर मेंशन करें। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है तो प्लीज़ आप लोग अपना डाउट कमेंट बॉक्स में क्लियर कर सकते हैं। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। Question number sixty one, in Loyalties Mabel is the wife of. Galsworthy का जो वर्क है लॉयल्टीज, ये वर्क 1922 में आता है, लेटर ड्रामा है। ओके फ्रेंड्स, लॉयल्टीज में जो करेक्टर है मेबल, मेबल किसकी वाइफ है? डेंसी की, Gilman, Falder, none of these. Response immediately. Question number sixty one, Mabel is the wife of Dancy. Option A is the right answer. Sixty one का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो फाल्डर है विलियम फाल्डर, विलियम फाल्डर नाम का करेक्टर जो है जस्टिस में आता है। ओके, ध्यान रखिएगा। Option A is the right answer. Next, the character of Robin Hood in ballad is presented as a friend of the rich and the enemy of the poor. या option B is an incarnation of God. या option C as a friend of the poor and an enemy of rich. या option D as a father to orphans. Response immediately. Question number sixty two, what will be the right answer? Sixty two का राइट जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन सी होगा या फिर option D.
The character of Robin Hood. Okay, ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन सी जो है राइट हो जाएगा। As a friend of the poor and an enemy of rich, option C जो है राइट आंसर है। Okay, next, in line 12 of book first of Paradise Lost, Milton refers the oracle of God. It is temple at Jerusalem या option B temple of Chemosh या option C temple for Moloch या option D none of the above. Response immediately. Question number 63, 63 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D none of the above. ध्यान दीजिए, इन लाइन 12 पैराडाइज लॉस्ट जो मिल्टन जी का वर्क है ये एपिक है, 1665 में लिखा जाता है, 1667 में पब्लिश होता है। ओके, 1660, 1674 में इसका फाइनल वर्जन आता है, उसमें टोटल इसमें बुक्स की संख्या 12। जब फर्स्ट वर्जन आता है 1667 में, ओरिजिनली इसमें बुक टेंस थी। ओके, क्वेश्चन नंबर 63 का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, temple at Jerusalem, option A is the right answer. Okay, which the second earliest English tragedy in blank verse. Important question है, ध्यान दें। Which is the second earliest English tragedy in blank verse, second tragedy बताना है। ऑप्शन ए जकोस्टा है, या option B the Pardoner and the Friar है, या ऑप्शन सी किंग जॉन, या option D Induction by the Thomas Sackville. Response immediately.
फर्स्ट अर्लीस्ट ट्रेजेडी को सभी लोग जानते हैं, कौन सी है? गारबोडक है। ओके, गारबोडक है। यहाँ पर क्वेश्चन है सेकेंड, फर्स्ट नहीं, यहाँ पर सेकेंड पूछा जा रहा है कि second earliest blank verse tragedy कौन सी है? जकेस्टा या फिर the pardoner and the friar, या ऑप्शन सी किंग जॉन, या option D induction. Response immediately. Question number 64, ध्यान दीजिए। फर्स्ट, यदि क्वेश्चन यही भी क्वेश्चन में होता फर्स्ट, फर्स्ट जो ब्लैंक वर्स ट्रेजेडी है वो गारबोडक है, बट यहाँ पर सेकंड जो ट्रेजेडी है वो है Jocasta. Option A is the right answer. Jocasta 1566 में लिखी गई by George Gascoigne. Okay, option A is the right answer. I am a citizen no mean city. Identify the figure of speech applied here in the example. जो स्टेटमेंट है I am a citizen of no mean city, above statement में कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है? क्लाइमैक्स है, एक्सक्लेमेशन है, सेनेक्डकी है, लैटोटीज है। Response immediately. Question number 65, 65 का राइट जवाब क्या होगा? Climax, exclamation, synecdoche, litotes. Response immediately. I am a citizen of no mean city. Okay, option D right हो जाएगा, litotes. D is the right answer. Got it? Next, which is Milton's poetic drama on Greek pattern? कौन सा मिल्टन का पोएटिक ड्रामा जो है ग्रीक पैटर्न पर है? ऑप्शन ए सैमसन एगोनिस्ट, या ऑप्शन बी एल एलिग्रो, या ऑप्शन सी मास्क, या option D Comus. Response immediately. Question number 66, 66 का राइट जवाब क्या होगा? सैमसन एगोनिस्ट, एल एलिग्रो, मास्क या फिर कोमस। कोमस 1634 में आता है। ओके, सैमसन एगोनिस्ट 1671 में वर्क आता है। एल एलिग्रो 1664।
ओके, एल एलिग्रो की कंपेनियन पोएम है इल पेंसरेशो। एल एलिग्रो इल पेंसरेशो जो पोएम है 1645 में ये पब्लिश होती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो राइट जवाब हो जाएगा Samson Agonistes, option A is the right answer. Samson Agonistes जो है ग्रीक पैटर्न पर बेस है, पोएटिक ड्रामा है। Okay, option A is the right answer. Next, fill up to me the meanest flower that blows can give dash that do often lie. Blank space में क्या फिलअप किया जाएगा? Thoughts, more, love, fresh air. Response immediately. Question number 67। 67 का राइट जवाब क्या होगा? Thoughts, more, love, fresh air. Response immediately. To me the meanest flower that blows can give thoughts, option A is the right answer. यहाँ पर थॉट्स फिलअप किया जाएगा, option A is the right answer. Okay, next, vicious. Vicious का यहाँ पर जवाब देना है। विशिशियस का एंटोनिम बताना है। यहाँ पर क्या बताना है? एंटोनिम। एंटोनिम डिस्पैरेग होगा, स्लेंडर होगा, प्रेज होगा, प्यूरिफाई होगा। What will be the right answer? Vicious. Vicious means होता क्या है? दुष्ट। ओके, दुष्ट। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, प्रेज। प्रेज मीन्स प्रशंसा करना। अगर कोई पर्सन दुष्ट है तो उसकी कोई प्रेज नहीं करेगा, आप ऐसे याद रखिए। तो विशिशियस का एंटोनिम प्रेज हो जाएगा। Option C is the right answer. Praise means प्रशंसा करना। Okay, option C is the right answer. Got it.
Give the antonym of abominate. Abominate का एंटोनिम देना है। होप होगा, लव होगा, प्रेज होगा या फिर फ्रेश होगा। Response immediately. Question number 69। 69 का राइट जवाब क्या होगा? Hope, love, praise, fresh. Response immediately. Antonym देना है। अबोमिनेट, अबोमिनेट मीन्स होता है घृणा। क्या होता है? घृणा, या आप कह सकते हैं नफरत। घृणा करना या नफरत करना, इसका एंटोनिम क्या होगा? लव हो जाएगा। Option B is the right answer, love हो जाएगा। 69 का राइट जवाब क्या होगा? लव। अबोमिनेट मीन्स घृणा करना, नफरत करना या तिरस्कार करना। ओके, राइट जवाब लव हो जाएगा, प्रेम करना। Okay, B is the right answer. Got it. The complete title of Shakespearean tragedy Hamlet is. Shakespearean tragedy जो है हैमलेट, इसका कंप्लीट टाइटल क्या है? Option A the tragedy of Hamlet prince of Tyre, या option B the tragedy of Hamlet, या option C the tragedy of Hamlet the prince, या option D the tragedy of Hamlet the prince of Denmark. Response immediately. Question number 70। 70 का राइट जवाब क्या होगा? Response immediately. Friends, William Shakespeare की ग्रेट फोर ट्रेजेडीज हैं जिनको आप लोग ध्यान रखिएगा। होकम, होकम याद रखिए। H for Hamlet, O for Othello, K for King Lear, M for Macbeth. इनकी डेट भी याद रखेंगे, 2456। हैमलेट जो है 1601 से लेकर के 1602 के आसपास आता है। ओथेलो 1604 में आता है। King Lear 1605, Macbeth 1606। Okay, फ्रेंड्स, यहाँ पर जो राइट जवाब हो जाएगा option D. Option D is the right answer. Hamlet जो ट्रेजेडी है, इसका फुल जो टाइटल है the tragedy of Hamlet prince of Denmark. Option D is the right answer. Okay, got it. Next friends, यह सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सपोर्ट करें। Which word is opposite in meaning to hypothetical? Hypothetical का अपोजिट क्या होगा? इमेजिनल होगा, फैंटेस्टिक होगा, एक्चुअल होगा, पंक्चुअल होगा। Response immediately. Question number 71। 71 का राइट जवाब क्या होगा? Imaginal, fantastic, actual, punctual. Hypothetical means होता है कल्पना करना, सोचना या विचार करना। ओके, हाइपोथेटिकल मीन्स कल्पना करना, सोचना या विचार करना। इमेजिनल इसका सिनोनिम हो जाएगा, बट यहाँ पर अपोजिट पूछा गया है। तो हाइपोथेटिकल मीन्स कोई वस्तु जो है रियल में ना हो। ओके, और यहाँ पर इसका राइट जवाब क्या हो जाएगा? Actual. Option C is the right answer. Hypothetical का जो एंटोनिम होगा एक्चुअल होगा। एक्चुअल मीन्स वास्तविक। एक्चुअल मीन्स क्या हो जाएगा? वास्तविक। हाइपोथेटिकल मीन्स काल्पनिक। ओके, इमेजिनल, हाइपोथेटिकल, फैंटेस्टिक ये सिनोनिम है। पंक्चुअल मीन्स होता है समय से कार्य करने वाला या समय पर पहुंचने वाला, punctual. Okay, option C is the right answer. It is customary dash certain tribes to sacrifice animals to the gods. कौन सा प्रेपोजिशन यहाँ पर आएगा? फॉर आएगा, टू आएगा, विथ आएगा या फिर इन आएगा? Response immediately. Question number 72। 72 का राइट जवाब क्या होगा? For, to, with, in.
It is customary certain tribes to sacrifice animals to the gods. Customary for होता है, option A is the right answer. यहाँ पर फॉर फिलअप किया जाएगा। ओके, ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। Got it. Next, he stopped dash bribery for to with in. Friends यहाँ पर S T O double P E D कर लीजिए, stopped. He stopped dash bribery for to with in. 73 का राइट जवाब क्या होगा? स्टॉप टू मीन्स होता है रोक देना, बंद कर देना। यहाँ पर टू प्रेपोजिशन फिलअप किया जाएगा। Okay, option B is the right answer. He stopped to bribery. Got it. I can not pretend dash have a thorough knowledge of the subject. Pretend के बाद कौन सा प्रेपोजिशन आएगा? टू आएगा, विथ आएगा, इन आएगा, फॉर आएगा। Response immediately. Question number 74। 74 का राइट जवाब क्या होगा? To, with, in, for. I can not pretend dash have a thorough knowledge of the subject. Pretend के बाद प्रेपोजिशन टू आता है। Option A is the right answer, pretend to. Okay, pretend to means होता है बहाना बनाना। Okay, option A is the right answer. Got it. Next, it is not proper dash you to behave like this. Proper के बाद कौन सा प्रेपोजिशन आएगा? फॉर आएगा, टू आएगा, विथ आएगा या फिर इन आएगा। Response immediately. Question number 75। 75 का राइट जवाब क्या होगा? For, to, with, in.
It is not proper dash you to behave like this. Proper के बाद प्रीपोजिशन फॉर आएगा। Option A is the right answer. यहाँ पर फॉर प्रीपोजिशन फिलअप किया जाएगा। Okay, next question number 76। 76 को क्वेश्चन देख लेते हैं। Choose the correct option after the punctuating the following sentence. Punctuation से क्वेश्चन है। सेंटेंस है nuclear bomb testing fills the air with radioactive dust and leaves many areas uninhabitable for centuries. इस सेंटेंस को पंक्चुएट करना है। ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट या फिर डी राइट है। Response immediately. Question number 76। 76 का राइट जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। ऑप्शन बी जो है राइट आंसर हो जाएगा। Nuclear bomb testing fills the air with radioactive dust and leaves many areas uninhabitable for centuries. Option B जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77। 77 का राइट जवाब क्या होगा? To have a money on your back means, ये ईडियम है। To have a money on your back means, इसकी मीनिंग क्या होगी? Option A to make advantage of a small thing, या फिर option B to give great importance to little things, या option C to get into trouble, या option D to be dependent on drugs. Response immediately. Question number 77। 77 का राइट जवाब हो जाएगा option D to be dependent on drugs. Option D is the right answer.
Fit like a glove means, जो ईडियम है फिट लाइक ए ग्लोव, इसकी मीनिंग क्या होगी? इन क्लोज रिलेशनशिप, या ऑप्शन बी नॉन कोऑपरेटिव, या ऑप्शन सी फिट एग्जैक्टली, या option D on bad terms. Fit like a glove, इसकी मीनिंग क्या होगी? Response immediately. Fit like a glove, इसकी meaning fit exactly, option C हो जाएगा। फिट लाइक अ ग्लोब, इस ईडियम की मीनिंग फिट एग्जैक्टली होगा। Option C is the right answer. Next, fire in your belly means to make matters bright, to cause additional anger, to bring matters to a conclusion, या option D powerful sensation of ambition. Fire in your belly, इस इडियम की मीनिंग क्या होगी? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Response immediately. Question number 79। 79 का राइट जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Fire in your belly, option D right answer हो जाएगा, powerful sensation of ambition. Okay, option D is the right answer. Next, blood sweat and tear means, blood sweat and tears, इसकी मीनिंग क्या होगी? ऑप्शन ए अनस्टिंटिंग एफर्ट्स, या ऑप्शन बी डैमेज, या option C lot of sorrow, या option D a warning. Response immediately. Question number 80। Question number 80 का राइट जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Response immediately. Blood sweat and tear, unstinting efforts, option A is the right answer. Okay, cock a snook, cock a snook की मीनिंग क्या होगी? Option A openly show contempt, या option B to disregard totally, या option C to turn one's ear toward somebody, या option D unable to listen to. Cock a snook की मीनिंग क्या होगी? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। 81।
ऑप्शन बी हो जाएगा टू डिसरिगार्ड टोटली। कॉक और स्नूक की meaning option B is the right answer, to disregard totally. Okay, next, new critics forward the idea of the heresy of paraphrase. Allen Tate, Cleanth Brooks, W K Wimsatt या option D Monroe C Beardsley. New critics, जो न्यू क्रिटिक्स हैं जिसने आइडिया फॉरवर्ड किया हेरसी ऑफ पैराफ्रेज, वो कौन से न्यू क्रिटिक्स हैं? एलन टेट हैं, क्लिंथ ब्रुक्स हैं, डब्ल्यू के बिमसेट हैं या फिर option D Monroe C Beardsley. 82 का राइट जवाब क्या होगा? Cleanth Brook is the right answer, option B is the right answer. Okay, identify the important theatres of the Elizabethan period. Elizabethan period के इंपॉर्टेंट थिएटर्स को आइडेंटिफाई करना है, फाइंड आउट करना है। पिकॉक है, ग्लोब है, स्वान है या ग्रैंड है। ऑप्शन देख लीजिए, ए बी राइट है, बी एंड सी राइट है, C and B and D right है या option D A and D right है। रिस्पॉन्स इमीडिएटली। एलिजाबेथन पीरियड की कौन से थिएटर्स हैं? Response immediately. Question number 83, Globe theatre, Swan. Okay, option B and C is the right answer. Elizabethan period के इंपॉर्टेंट जो थिएटर हैं, ग्लोब थिएटर है, स्वान थिएटर है। ग्लोब थिएटर को आप सभी लोग जानते हैं कि 1599 में ये बनता है। ओके, 1613 में इसमें आग लग जाती है हेनरी द एट्थ प्ले के परफॉर्मेंस के दौरान। 1614 में थिएटर रिबिल्ड होता है। Okay, option B is the right answer.
Arrange the following plays of Shakespeare according to their periods, early, middle, late. इस आधार पर शेक्सपियर के प्लेज को अरेंज करना है। अर्ली प्लेज, मिडिल प्लेज, फिर लेट प्लेज। देख लीजिए, ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट है या फिर डी राइट है। अर्ली प्लेज पहले आएगा, फिर मिडिल प्लेज आएगा, फिर लास्ट प्लेज आएंगे। Question number 84, early plays में क्या आएगा? लव्स लेबर लॉस्ट आएगा। मिडिल प्लेज में Midsummer Night's Dream. Okay, late plays में As You Like It, Antony and Cleopatra, Tempest. Option C जो है राइट आंसर है। Love's Labour Lost, Midsummer Night Dream, As You Like It, Antony and Cleopatra, Tempest. Okay friends, आप टेम्पेस्ट से ही पकड़ सकते थे क्योंकि टेम्पेस्ट जो है विलियम शेक्सपियर का लास्ट वर्क है। टेम्पेस्ट को ही स्वान सॉन्ग कहा जाता है। ओके, स्वान सॉन्ग। टेम्पेस्ट को ही मास कहा जाता है। Okay, option C is the right answer. Haunted castles, strange noises and an acceptance of the supernatural with all its trappings mark. Above definition किसके विषय में है? Metafiction, fantasy fiction, epistolary fiction, gothic fiction. Response immediately. Question number 85. Option D is the right answer, gothic fiction. Okay, during the years 1830 to 1850, illusion of peace in Victorian England was broken by such incidents as. Option A right है, बी राइट है, सी राइट या डी राइट है। 86, 86 का option D is the right answer. Disaster of the Indian Mutiny and the incompetent bungling of the Crimean War. Option D is the right answer. Who is the only one of Milton's contemporaries to be mentioned by name in Paradise Lost? Francis Bacon, Johannes Vermeer, Galileo, King Charles First. Easy one question है। Galileo is the right answer. The error of interpreting a literary work by referring to evidence outside of itself, such as the design and purpose of the authors, is called affective fallacy, intentional fallacy, authorial fallacy या synecdochic fallacy. Response immediately. Question number 88. The error of interpreting, the error of interpreting a literary work by referring to evidence outside of itself, such as design and purpose of the author, is called intentional fallacy is the right answer. Option B is the right answer. Next, an English poet couldn't help the excitement that an historical event caused in his lifetime. Bliss was it in that dawn to be alive, but to be young was very heaven. Which poet what dawn? Question number 89. Friends, focus here. Bliss was it. French Revolution की बात हो रही है। फ्रेंच रेवोल्यूशन कब होती है? 1789। Okay, option C is the right answer. William Wordsworth, the French Revolution. Okay, option C is the right answer.
Who among the following writers was not the one identified the movement the 1950s England? Roy Fuller, Kingsley Amis, Donald Davie, Philip Larkin. Roy Fuller. Option A is the right answer. Which of the following was not a dialect of Old English? Irish, Northumbrian, Mercian, Kentish. 91 का राइट जवाब क्या होगा? Which of the following was not a dialect of Old English? Irish. Option A is the right answer. The term invective refers, ये टर्म है इन्वेक्टिव, ये क्या रिफर करता है? Option A the abusive writing or speech in which there is harsh denunciation of some person or thing. या option B an insulting writing attack upon a real person in verse or prose usually involving caricature and ridicule. या option C a written or spoken text in which an apparently straightforward statement or event is undermined in its context so as to give it very different significance. Option D the chanting or reciting of words deemed to have magical power. 92 का राइट जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर option D. Term invective refers. Option A is the right answer. The abusive writing or speech in which there is a harsh denunciation of some person or thing. Option A is the right answer.
Which among the following title set in course for academic literary feminism? Nostromo, From Ritual to Romance, या option C a room of one's own, या option D a dance to the music of time. Which among the following title set a course for academic literary feminism? Feminism, okay. 93 option C हो जाएगा, a room of one's own. C is the right answer. When you say I love her eyes, her hair, her nose, her cheeks, her lips, you are using a rhetorical device of enumeration, parataxis, antianagoge, hypotaxis. जब आप ये टर्म यूज करते हैं I love her eyes, her hair, her nose, her cheeks, her lips, तो कौन से आप डिवाइस यूज करते हैं? None other than enumeration. Option A is the right answer. 94 का option A is the right answer. Got it? Which one of the following best describes the general feeling expressed in literature during the last decade of the Victorian era? Option A right है, बी राइट है, सी राइट या फिर D right. 95 option A is the right answer. Studied melancholy and aestheticism. Option A is the right answer. Option A is the right answer. Which of the following women writers did not receive the Nobel Prize? किस वोमेन राइटर को नोबेल प्राइज नहीं मिला? Toni Morrison, Nadine Gordimer, Buchi Emecheta या option D Doris Lessing. 96 option C is the right answer.
Hamartia means reversal of fortune, purgation of emotion, depravity, error of judgement. Hamartia means क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 97 का राइट जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। हमार्सिया मीन्स होता है error of judgement. Option D is the right answer. Reversal of fortune, peripeteia. Okay, purgation of emotion, catharsis. Got it? John Suckling belongs to the group of metaphysical poets, cavalier poets, neoclassical poets, religious poets. Response immediately. Question number 98. Cavalier poets. Option B is the right answer. Modernism has been described as being concerned with disenchantment of our culture with culture itself. Who is the critic? Above statement किसका है? स्टीफन स्पेंडर, मलकॉल्म ब्रैडबरी या लियोनेल ट्रिलिंग या option D Joseph Frank. 99. Option C is the right answer, Lionel Trilling. Above statement Lionel Trilling का है। Option C is the right answer. Who among the following was not a member of the Scribblers Club? Scribblers Club का कौन सा मेंबर नहीं है? Thomas Parnell, Alexander Pope, Joseph Addison, John Gay. Who among the following was not a member of the Scribblers? Scribblers Club का कौन सा मेंबर नहीं है? क्वेश्चन नंबर 100। जोसेफ एडिसन नहीं है। Option C is the right answer.
Dash is a theological term brought into literary criticism by. Option A right है, बी राइट है, सी राइट या फिर D right. Question number 101 का राइट जवाब क्या होगा? Dash is a theological term brought into literary criticism by James Joyce. Epiphany. Epiphany क्या होता है? Manifestation of God. Okay, epiphany means manifestation of God. Option D is the right answer. The term gynocriticism was coined by, very very most important. ये जो टर्म है गाइनोक्रिटिसिज्म किसके द्वारा कॉइन किया गया? Betty Friedan, Elaine Showalter, Luce Irigaray या option D Susan Snow. The term gynocriticism was coined by option B Elaine Showalter. Option B is the right answer. The term the False School of Poetry is associated with, ये जो टर्म है the False School of Poetry किसके साथ एसोसिएट है? ऑप्शन ए चार्टिस्ट या ऑप्शन बी प्रेरेफेलाइट्स या ऑप्शन सी सिम्बोलिस्ट या option D imagist. Response immediately. Right answer is the Pre-Raphaelites. Option B is the right answer. Jonson's edition of Shakespeare appeared in 1752, 1765, 1791, 1760. Response immediately. Question number 104. 1765. Option B is the right answer. In which play by Shakespeare do we find widowed queen questioning the assumptions of male politics? Henry V, Richard III, Antony and Cleopatra. यहाँ पर फ्रेंड्स एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा है, एंटोनी Hamlet. In which play by Shakespeare do we find, focus here, widowed queens questioning the assumptions of male politics? Option B is the right answer, Richard third. Okay. Heroic couplet is a pair of rhyming iambic pentameter lines, unrhymed iambic pentameter lines, rhyming iambic hexameter, unrhyming iambic hexameter. Heroic couplet के विषय में कौन सा स्टेटमेंट राइट है? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Option A is the right answer, rhyming iambic pentameter lines. Option A is the right answer. Couplet क्या होती है? टू लाइंस पोएम को कपलेट कहा जाता है। Heroic quatrain is a stanza in blank verse, eight line stanza in iambic hexameter, four line stanza in iambic pentameter, six line stanza in iambic pentameter. Response immediately. Question number 107 important है। हेरोइक क्वाट्रेन, क्वाट्रेन क्या होता है? फोर लाइंस पोएम को क्वाट्रेन कहा जाता है। तो four line stanza in iambic pentameter, option C is the right answer. Okay, the Victorian period refers to the reign of Queen Victoria of England during 1830 to 1890, 1837 to 1905, 1837 to 1901, 1850 to 1910. Queen Victoria period, Queen Victoria का पीरियड कब से कब तक है? ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट या फिर डी राइट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, response immediately. The Victorian queen या क्वीन विक्टोरिया के बारे में ये उनका रेन रहा, शासनकाल रहा है। Option C is the right answer, 1837 से लेकर के 1901 तक। Option C is the right answer. The Elizabethan settlement established during the reign of Elizabeth first.
Ensured the supremacy of the Church of England. दूसरा point, allowed Christian to acknowledge the authority of the Pope. Third point, allowed the extremer Protestants to be part of the Anglican Church. या ऑप्शन या फिर statement fourth, created a group known as the Roundheads. Option देख लीजिए, ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट या फिर D right. Question number 109, 109 का राइट जवाब क्या होगा? Option A is the right answer. First and third are correct. Okay, change the voice. The task should have been completed by the student. Sentence passive voice में है, आप लोगों को एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट या फिर D right. Response immediately. The task should have been completed by the student. Starting में स्टूडेंट आएगा, student should have, okay, have been use हुआ है, तो यहाँ पर एक्टिव वॉइस में हो जाएगा the student should have. Option A is the right answer. The student should have completed the task. Okay, he was caught by the police for littering of the streets. Passive voice में सेंटेंस है, आप लोगों को एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट है या फिर ऑप्शन डी। Response immediately. सब्जेक्ट के रूप में द पुलिस लिखा जाएगा। The police caught, the police caught him for littering of the streets, यानी option C is the right answer. यहाँ पर हैज लग गया नहीं होगा, वाज लग गया नहीं होगा। ओके, सेंटेंस जो है सिंपल पास्ट टेंस है। Option C is the right answer.
Let the window be opened. Passive voice में सेंटेंस है, एक्टिव वॉइस में चेंज करिए। ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट या फिर D right. Let the window be opened, तो इजी वन सेंटेंस है, क्या हो जाएगा? Open the window. Okay, option C is the right answer. Imperative sentence है ये। I asked her what her problem was but she dash quiet, kept quiet, took quiet, saved quiet, staying quiet. क्या फिलअप किया जाएगा? इजी वन है। I asked her what her problem was but she kept quiet, वह शांत रही, चुप रही। Option A is the right answer. यहाँ पर केप्ट फिलअप किया जाएगा। They dash close to hitting each other, came, took, brought, was. Response immediately. They के साथ वाज नहीं लगेगा, ऑप्शन डी आप रिमूव कर सकते हैं। They came close to hitting each other, option A is the right answer. यहाँ पर केम फिलअप किया जाएगा। Okay, the meeting took almost five hours so it was impossible to dash attention all the time. Give, have, make, pay. Attention, give attention, have attention, make attention या पे अटेंशन, क्या फिलअप होगा? इजी वन है। पे अटेंशन मीन्स होता है ध्यान देना। Option D is the right answer. Choose the odd spelling. Right spelling का सिलेक्शन करना है, कौन सा वर्ड करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है। डिसीज बीमारी, डी आई, ओके, फिर क्या कर देंगे? सी एस ई ए, सी सागर वाला सी, समुद्र, डी आई सी ई ए, फिर क्या कर देंगे? एस ई, डिसीज। मैच कर लीजिए, option A is the right answer.
क्वेश्चन नंबर 17 में wrongly spelled word find out करना है। कौन सी स्पेलिंग रॉन्गली स्पेल्ड है, कौन सा वर्ड रॉन्गली स्पेल्ड है? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Additives, performance, controversy, feasibility. Option D is the right answer. Feasibility की स्पेलिंग यहाँ पर रॉन्ग है। सही स्पेलिंग क्या होगी? F E A S I V I L I T Y. Okay, यहाँ पर जो ई दिया गया ई के स्थान पर आई होगा। Option D is the right answer. बाकी एडिटिव्स, परफॉर्मेंस, कंट्रोवर्सी की स्पेलिंग राइट है। फेसिबिलिटी की स्पेलिंग यहाँ पर रॉन्ग थी। सही स्पेलिंग क्या होगी? F E A S I V I L I T Y. Got it. Committee की राइट स्पेलिंग क्या होगी? वेरी वेरी मोस्ट स्पेलिंग है कमेटी की। कमेटी की राइट स्पेलिंग ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। Response immediately. कमेटी की राइट स्पेलिंग फोकस है C O double M I double T double E. Friends, committee में ध्यान दीजिए, डबल एम आएगा, डबल टी आएगा, डबल ई आएगा। Okay, double M double T double E match कर लीजिए। C O double M I double T double E. कौन सी स्पेलिंग राइट है कमेटी की? Friends, C O double M I double T double E. Option A C O double M I double T double E. Okay, option B में C O double M I E, option B नहीं होगा। Option C C O double M I double T double E. Option D C O double M I double T double E. Friends, यहाँ पर option A, option C, option D is the same. Okay, तो यहाँ पर option A, C, D is the right answer. Okay, The term Gothic, a category of fiction, also applies to architecture, painting, music, theatre. Response immediately. The term Gothic, a category of fiction, also applies to architecture. Option A is the right answer. A metrical foot consisting of an unstressed syllable followed by a stressed syllable, unstressed syllable followed by stressed syllable. Dactyl, trochee, iamb, anapest. Unstressed, stress. Starting में अनस्ट्रेस आएगा, फिर स्ट्रेस आएगा। किसकी बात कर रहे हैं? डेक्टाइल की, ट्रोकी की, आयम्ब की या एनापिस्ट की? इजी वन है, आयम्ब की बात कर रहे हैं। आयम्बिक का अपोजिट क्या हो जाएगा? ट्रोकी। ट्रोकी में क्या हो जाएगा? Stress, unstress. Okay, choose the correct spelling. Accommodation की राइट स्पेलिंग क्या होगी? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Accommodation, A double C O double M O D A T I O N. Friends, ये स्पेलिंग इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। डबल सी आएगा, डबल एम आएगा। A double C O double M O D A T I O N, accommodation. Match कर लीजिए। Option A is the right answer, accommodation. Okay, misspelt is, कौन सा वर्ड मिस स्पेल्ट है? Pseudonym, questionnaire, rifle, syringe. Friends, यहाँ पर सिडोनिम की स्पेलिंग राइट है, राइफल की राइट है, सिरंज की स्पेलिंग राइट है। सिरंज की स्पेलिंग यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। S Y R I N G E. यहाँ पर जो रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड है वो है क्वेश्चनर, प्रश्नोत्तरी।
Q U E S T I O N. सभी को क्वेश्चन की स्पेलिंग तो लर्न है। क्वेश्चन में क्या करना है? N A I R E add करना है। Okay, Q U E S T I O N, okay, N A I R E, यानी क्वेश्चनर में डबल एन आएगा। Q U E S T I O N N A I R E, got it. Using the bench for the judiciary is an example of. Bench use कर देना जुडिशरी के लिए किसका एग्जाम्पल है? Metaphor, irony, synecdoche, metonymy. Easy one question है। Metonymy is the right answer. Metonymy क्या है? Change of the name. Four feet comprising a monosyllable dactylic and first paean is often called running rhythm, sprung rhythm, blank verse, rhymed verse. 124 का राइट जवाब क्या होगा? Sprung rhythm. Option B is the right answer. आज की क्लास का last question, his life was gentle and the elements so mixed in him that nature might stand up and say to all the world this was a man. Who is the speaker and about to him? Who is the speaker and about to whom is this spoken? इन लाइनों का स्पीकर कौन है, किसके विषय में लाइनें स्पोकन की गई हैं? Option A Enobarbus on Antony, Brutus on Caesar, Cleopatra on Antony, Mark Antony on Caesar. Twenty one twenty five का राइट जवाब क्या होगा? Option D is the right answer, Mark Antony on Caesar. Okay, option D is the right answer. My dear friends, आज की क्लास कैसी रही, क्वेश्चन का लेवल क्या रहा, आप लोगों ने कितना स्कोर किया? प्लीज़ आप लोग अपने स्कोर को कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट लगता है तो आप लोग गूगल कर लें या फिर कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव भी मेंशन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप लोग चैनल पर न्यू हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको सेशन अच्छा लगा है, क्वेश्चन का लेवल अच्छा है, तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सपोर्ट करें। Thank you very much.